हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Aspirantias में। एंड अभी देखिए हम डिस्कस करने वाले हैं खाद्यान्नों के बारे में। तो फसलों का इस साल बोला जा रहा है कि रिकॉर्ड उत्पादन रहने वाला है। जो कुल खाद्यान्न उत्पादन है वो 315 million tonnes इस साल होने का अनुमान है। खाद्यान्न देखिए सिर्फ मनुष्यों के लिए नहीं बल्कि जीव जंतुओं के लिए भी बहुत ही आवश्यक होता है, क्योंकि खाद्यान्न के माध्यम से ही किसी देश की अर्थव्यवस्था का एक बड़ा पैमाना जो होता है वो निर्भर होता है। अभी फ़िलहाल thehindu की तरफ से ये जारी किया गया एक रिपोर्ट, जिसमें कहा गया कि यूनियन गवर्नमेंट के जो मिनिस्टर हैं, खाद्य मतलब कृषि मंत्री जो हैं, इन्होंने कहा है कि इस साल जो है रिकॉर्ड खाद्यान्न उत्पादन होगा। खासकर धान की फसल अगर हम देखें तो बहुत अच्छा रहने वाला है। इसके अलावा गेहूं का भी बहुत ही अच्छा उत्पादन हुआ। अभी ये एस्टिमेशन जो है खाद्यान्नों का ये लगाया जाता है। अभी देखिए गेहूँ धान के फसल चल रहे हैं, ओके, एंड गेहूं की फसल जो होगी वो नवंबर दिसंबर के महीने में रोपित की जाती है, तो उसके पहले का ही पूरा एस्टिमेट किया जाता है। चौथा एस्टिमेट है ये अगस्त के महीने में, और अक्टूबर से पहले का है जब ये धान का फसल पूरी तरीके से काट लिया जाएगा और एस्टिमेट किया जाएगा कि कितना इस बार धान का उत्पादन हुआ। अभी देखिए जो वर्षा है इस साल उतनी अच्छी नहीं है जैसे पहले थी, तो बहुत ही कम बारिश हुआ है इस साल। कई जगहों पे वैसे बाढ़ भी देखने को मिले, लेकिन बिहार में अगर बाढ़ नहीं आया तो समझ लीजिए कि अच्छा मानसून नहीं था। तो इस बार बिहार में बाढ़ देखने को नहीं मिला है हमको, तो कह सकते हैं कि इस बार बहुत अच्छी बारिश नहीं हुई है। असम में बाढ़ देखने को मिला था, लेकिन बाकी बहुत ही कम जगहों पे ऐसा देखा गया कि बाढ़ हो। इसके अलावा शहरी बाढ़ तो हर साल होते रहते हैं। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो टोटल उत्पादन है वो 315 मिलियन उत्पादन होने वाला है इस साल, जो कि पिछले वर्ष की अगर तुलना में हम देखें तो 4.98 यानी कि लगभग लगभग 5 million tonnes ज़्यादा उत्पादन हो रहा है। औसत भी निकाला गया है कि पिछले पाँच साल का औसत के हिसाब से इस साल का उत्पादन किस प्रकार से रहता है। तो इस साल अगर पाँच पिछले पाँच वर्षों के हिसाब से देखें तो उनकी तुलना में इस बार जो उत्पादन है वो 2.5 करोड़ टन अधिक है, जबकि चावल, मक्का, दा, चना, दलह, दलहन, रैपसीड, सरसों और तिलहन, इन सब चीज़ों का उत्पादन जो है वो रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया। जो हमारे केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री हैं उनका नाम है नरेंद्र सिंह तोमर। तो इन्होंने बताया कि इतनी फसलों का रिकॉर्ड उत्पादन का जो कारण है वो किसान हितैषी नीतियां हैं इनकी, यानी कि भाजपा की जो किसान हितैषी नीतियां हैं वो हैं, किसानों का खुद का मेहनत है, इसके अलावा वैज्ञानिकों का मेहनत, यानी कि वैज्ञानिकों ने जिस प्रकार से अनुमान लगाते हैं कि कब वर्षा होगी, कब तूफान आ सकता है, कब क्या हो सकता है, इन सब चीज़ों की वजह से। उसके अलावा कृषि में जो नए नए तरह के से रिसर्च और इनोवेशन हो रहे हैं, उसके वजह से ये प्रोडक्शन लगातार से बढ़ रहा है। लगातार से नए नए जो हम कहते हैं कि पेस्टिसाइड, यूरिया, इन सब चीज़ों का जो निर्माण हो रहा है, उसके वजह से भी खाद्यान्न का लगातार स्तर बढ़ रहा है। खाद्यान्न उत्पादन देख लें तो इस साल अनुमान जो टोटल अनुमान है वो 315 मिलियन है। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है तो ध्यान रखना है आपको। अब चावल के बारे में यानी कि धान के बारे में अगर हम देखें तो 130 मिलियन टन उत्पादन होने की उम्मीद लगाई जा रही है। और अगर पिछले पाँच वर्षों का हम एवरेज देखें तो ये 116 मिलियन टन था, जबकि अगर तो तुलना करें तो करीब 15 मिलियन टन इस बार ज़्यादा रहने वाला है पिछले पाँच वर्ष के अनुपात में। गेहूँ का अगर देखें तो 106 मिलियन टन उत्पादन हो जाएगा इस बार। एंड पाँच साल का एवरेज यहाँ पे देखें तो एक सौ तीन दशमलव आठ आठ मिलियन है, जो कि इस बार अगर हम कहें तो तीन मिलियन ज़्यादा लगभग हैं प्रोडक्शन। ठीक है, मोटे अनाज का भी यहाँ पे कहा जा रहा है कि मोटे अनाज बहुत ज़्यादा पोषण देते हैं, तो ये बहुत ही ज़रूरी हो जाते हैं किसी भी स्वास्थ्य की नीति से अगर हम देखें तो इस बार मोटे अनाजों का उत्पादन जो है वो भी पचास दशमलव नौ जीरो मिलियन टन होने की उम्मीद है। तो ध्यान रखिएगा ये मोटा मोटी कि कौन सा प्रोडक्शन किस बार इस बार ज़्यादा है, एग्जाम में अक्सर पूछते रहते हैं। और यूपीएससी के लिए तो हमेशा से ये इम्पोर्टेंट है, आंसर राइटिंग में भी आप इसको यूज कर सकते हैं।